Hey friends, welcome to my channel. और आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है तो बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी, लेकिन आज हम उसे बनाएंगे विदाउट अनियन और गार्लिक। क्योंकि चल रहे हैं नवरात्रे, तो आज हम इसे विदाउट अनियन और गार्लिक ट्राई करेंगे और उस रेसिपी का नाम है दही वाले आलू की सब्ज़ी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज दही वाले आलू ट्राई करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले ले लिए हैं ये पांच आलू, जिन्हें मैंने बॉईल कर लिया है। और अब इन आलूओं को हम काट लेंगे। इस तरीके से आपने इन्हें क्यूब्स में काट लेना है। तो नेक्स्ट स्टेप में ये मैंने कढ़ाई जो है वो गैस पे चढ़ा दी है और कढ़ाई में मैंने डाल दिए हैं तीन बड़े चम्मच ऑयल के। ऑयल गर्म हो चुका है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच जीरा का, एक चौथाई चम्मच मैं डाल लूँगी इसमें हींग और डालूँगी तेज पत्ता। इसके साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी दो लाल मिर्च और अब मैं इसको थोड़ा सा चला के भून लूँगी। तो अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी मसाले, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैं इसमें डालूँगी लाल मिर्च पाउडर, लगभग एक चौथाई चम्मच मैं इसमें डालूँगी जीरा पाउडर और एक चम्मच मैं डालूँगी इसमें धनिया पाउडर का। एक चौथाई चम्मच इसमें मैं ऐड करूँगी गरम मसाला और अब इन मसालों को मैं चला लूँगी अच्छे से। और इस मसाले को थोड़ा सा चला लेने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक टेबलस्पून कसूरी मेथी का, जिसे थोड़ा सा क्रश कर लूँगी मैं और इसमें डाल दूँगी। अब इसको क्रश कर लेने के बाद मैं इसको थोड़ा सा चला लूँगी। तो ये मसालों को हल्का सा भून लेने के बाद, जो कि मैंने बिल्कुल लो फ्लेम में भूना है मसालों को ताकि मसाले जले नहीं, अब मैं इसमें ऐड करूँगी लगभग 200 ग्राम दही को। और दही को ऐड करने के बाद मुझे इसे लगातार चलाना है, क्योंकि अगर मैं ऐसा नहीं करूँगी तो दही फट जाएगी। तो दही चलाने के बाद ये लगातार चलाने का जो प्रोसेस है ये हमें कंटिन्यू रखना है, नहीं तो हमारी दही फट सकती है। तो लगभग पाँच से सात मिनट इसको मीडियम फ्लेम में चला लेने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी टू टेबलस्पून मलाई। ये मैंने फ़्रेश क्रीम इसमें यूज़ की है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसको अच्छे से चला लूँगी। और अब इसमें हम ऐड करेंगे बॉइल्ड आलू जो हमने काट के रख लिए थे, वो मैं इसमें सारे ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
और अब आलू को अच्छे से मिला लेने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक छोटा कप पानी और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लूँगी। और लगभग पाँच से सात मिनट अब मैं इसे ढक करके पका लूँगी। और ये मैं इसे पाँच से सात मिनट अब पकने के लिए छोड़ दूँगी। और लगभग सात से आठ मिनट इसे ढक के पका लेने के बाद अब मैं इसमें फाइनली ऐड करूँगी धनिया पत्ती। और फिर इसको लगभग एक मिनट हम और ढक करके पका लेंगे। उसके बाद ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। और ये हमारे दही वाले आलू बनके हो गए हैं तैयार। आप देख सकते हैं ये कितनी झटपट से बनके तैयार हो गए हैं। और फ्रेंड्स, खाने में भी इसका कोई जवाब नहीं है, बहुत टेस्टी होती है और विदाउट अनियन और गार्लिक की रेसिपी बन जाती है। तो आप भी इस नवरात्रि ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ फिर आपसे किसी और वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। Till then bye viewers.